आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो हमारा क्वेश्चन कहता है a simple pendulum of length L और उस पर एक मास जुड़ा हुआ है बॉब एम का, ठीक है। उसको हमने कार में रखा है, एक कार को हमने सर्कुलर ट्रैक पे चलाया of radius R with uniform speed v, ठीक है। अगर पेंडुलम ने थोड़ी सी छोटी छोटी ऑसिलेशंस की इन द रेडियल डायरेक्शन तो उसका टाइम पीरियड निकालना है हमें, ठीक है। तो अब हम देखते हैं, हमें क्या पता है time period of a pendulum क्या होता है, time period of a pendulum is equal to, अगर उसको हम टी से बोलेंगे तो T is equal to two pi root L by G, ठीक है। अभी जी जो है ये एक्सेलरेशन है, ये एक्सेलरेशन होगी ड्यू टू ग्रेविटी अगर ये सिर्फ ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में है, ठीक है। पर इधर एक और एक्सेलरेशन काम कर रही है, तो हम क्या बोलेंगे, हम इसको लिख सकते हैं T is equal to two pi root L by A, ठीक है। एक्सेलरेशन जो इफेक्टिव होगी, ठीक है, ए इफेक्टिव, ठीक है। तो अब हम देखते हैं ए इफेक्टिव है क्या। तो अगर हम पेंडुलम का एक स्ट्रक्चर बनाएंगे तो कैसा होगा पेंडुलम। ये पेंडुलम जिस पे सस्पेंड हो रखा है उसका नॉर्मल पेंडुलम ऐसे है, ये रहा बॉब, ठीक है। अब हम देखेंगे बॉब पर दो फोर्सेज एक्ट कर रहे होंगे। ये है हमारा रेडियल डायरेक्शन में जो कर रहा होगा, ठीक है, एक्सेलरेशन जो है, ठीक है, और ये हमारी एक्सेलरेशन होगी ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है। तो ये क्या होगी हमारी एक्सेलरेशन, ये कौन सी एक्सेलरेशन होगी हमारी, ये होगी हमारी सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन, ठीक है। सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है, सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन इसका फॉर्मूला क्या होता है, this is equal to V square by R, ठीक है। यहाँ आर क्या है हमारा, आर है हमारा कैपिटल आर, ठीक है। ये है हमारी सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन। और ये अब ये दोनों जो एक्सेलरेशन है ये दोनों 90 डिग्री पर है, है ना, 90 डिग्री पर, तो इनका जो रिजल्टेंट होगा वो कुछ इस इधर होगा, है ना, और उसका वैल्यू क्या होगी, अगर इनका रिजल्टेंट हमारा है ए डैश, ठीक है, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, A dash is equal to root of G square plus A square, है ना, ये है हमारा ए। तो ए डैश क्या हुआ हमारा, ए डैश हुआ हमारा A dash is equal to root of G square plus V raise to the power four upon R square, है ना, क्योंकि इसको हम स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। ये हमारी इफेक्टिव एक्सेलरेशन हुई ऑन दी बॉब, ठीक है। तो हमारा टाइम पीरियड क्या हो जाएगा, इससे हम निकाल सकते हैं टाइम पीरियड, ठीक है। Time period of bob this is equal to two pi root L by root of g square plus v raised to the power 4 upon r square. Okay, so this is the answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।